रोमियो के नाम पॉलोस प्रेरित की पत्री अध्याए एक पॉलोस की ओर से जो यिशु मसी का दास है और प्रेरित होने के लिए बुलाया गया और परमेश्वर के उस सू समाचार के लिए अलग किया गया है जिसकी उसने पहले ही से अपने भविश्य द्वक्ताओं के द्वारा पवित्र शास्त्र में परमेश्वर जिसकी सेवा मैं अपनी आत्मा से उसके पुत्र के सू समाचार के विशाय में करता हूं वही मेरा गवाह है कि मैं तुम्हें किस प्रकार लगातार स्मरन करता रहता हूँ और नित्ते अपनी प्रार्थनाओं में विनिती करता हूँ कि किसी रीती से अब भी तुम्हारे पास आने को मेरी यात्रा परमेश्वर के इच्छा से सफल हो क्योंकि मैं तुम्हें कोई आत्मिक वरदान तूँ जिस से तुम स्थिर हो जाओ अर्थात ये कि मैं तुम्हारे बीच में होकर तुम्हारे साथ उस विश्वास के द्वारा जो मुझ में और तुम में है शाल्ती पाम हे भाईयों मैं नहीं चाहता कि तुम इस से अंजान रहो कि मैंने बार-बार तुम्हारे पास आना चाहा कि जैसा मुझे और अन्य जातियों में फल मिला वैसा ही तुम में भी मिले परंतु अब तक रुका रहा मैं युनानियों और अन्य भाशियों का और बुध्धि मानों और निर्बुध्धियों का करज़दार हूँ सो मैं तुम्हें भी जो रोम में रहते हो सू समाचार सुनाने को भर सक तैयार हूँ मैं सू समाचार से नहीं लजाता क्योंकि वो हर एक विश्वास करने वाले के लिए पहले तो यहुदी, फिर युनानी के लिए उध्धार के निम्मित परमेश्वर की सामर्थ है क्योंकि उसमें परमेश्वर की धारमिक्ता विश्वास से और विश्वास के लिए प्रकट होती है जैसा लिखा है पर स्वर्क से प्रकट होता है, जो सत्य को अधर्म में दबाय रखते हैं। इसलिए कि परमेश्वर के विशे का ग्यान उनके मनों में प्रकट है। परमेश्वर ने उन पर प्रकट किया है, क्योंकि उसके अंदेखे गुण, अर्थात, उसकी सनातन सामर्थ और परमेश्वरत्व चगत की स्रिष्टी के समय से उसके कामों के द्वारत देखने में आते हैं। यहां तक कि वे नुरुत्तर हैं। इस कारण कि परमेश्वर को जानने पर भी उन्होंने परमेश्वर के योग के बढ़ाई और धन्यवात ना किया, परन्तु वेर्थ विचार करने लगे। यहां तक कि उनका निर्बुध्धी मन अंधेरा हो गया, वे अपने आपको बुध्धी मान जदा कर मुर्ख बन गए। उन्होंने अविनाशी परमेश्वर की महिमा को नाश मान मनुष्य और पक्षियों और चोपायों और रेंगने वाले जन्तुओं की मूरत की समानता मे बदल डाला, इस कारण परमेश्वर ने उन्हें उनके मन के अभिलाशों के अनुसार अशुधता के लिए छोड़ दिया, कि वे आपस में अपने शरीरों का अनाधर करें, क्यूंकि उन्होंने परमेश्वर की सच्चाई को बदल कर जूट बना डाला, और स्रिष्टी की उ उस स्रिजनहार की जो सदा धन्य है, आमी, इसलिए परमेश्वर ने उन्हें नीच कामनाओं के वश में छोड़ दिया, यहां तक कि उनकी स्त्रियों ने भी स्वभाविक वेवहार को उससे जो स्वभाव की विरुत है बदल डाला, वैसे ही पुरुष भी स्त्रियों के आपस में कामातुर होकर चलने लगे, और पुरुषों ने पुरुषों के साथ निलज काम करके अपने भ्रम का ठीक फल पाया, जब उन्होंने परमेश्वर को पहचानना ना चाहा, परमेश्वर ने भी उन्हें उनके निगम्मे मन पर छोड़ दिया, कि वे अनुचित काम करें, सोवे सब प्रकार के अधर्म, और दुष्टता, और लोग, और बैर भाव से भर गए, और डहा और हद्या, और जगड़े और छल, और इल्शा से भर पूर हो गए, और जुगल खोर, बदनाम करने वाले परमेश्वर के देखने में घ्रने, औरों का अनाधर करने वा मातों के बनाने वाले, माता पिता की आग्या ना मानने वाले, निर्बुध्वी, विश्वास खाती, मया रहे और निर्दाए हो गए, वे तो परमेश्वर की ये विधी जानते हैं, कि ऐसे ऐसे काम करने वाले, मृत्यू के दंड के योग्य हैं, तो भी, ना केवल आप ही ये ऐसे काम करते हैं, वरन करने वालों से प्रसन्न भी होते हैं। इस बात में तू दूसरे पर दोश लगाता है, उसी बात में अपने आपको भी दोशी ठहराता है। इसलिए कि तू जो दोश लगाता है, आप ही वही काम करता है। क्या ये समझता है कि तू परमेश्वर की दंड की आग्या से बच जाएगा, क्या तू उसकी कृपा और सहन शीलता और धीरज रूपी धन को तुछ जानता है। क्या ये नहीं समझता कि परमेश्वर की कृपा तुझे मन भिराव को सिखाती है। पर तू अपनी कठोरता और हठीले मन के अनुसार उसके क्रोध के दिन के लिए जिसमें परमेश्वर का सच्चा नयाय प्रगठ होगा, अपने निमित क्रोध कमा रहा है। वो हर एक को उसके कामों के अनुसार बतला देगा। जो सुकर्म में स्थिर रहकर महिमा और आदर और अमर्ता की खोच में है, उन्हें वो अनंत जीवन देगा। पर जो विवादी हैं और सत्य को नहीं मानते वरन अधर्म को मानते हैं उन पर क्रोध और कोप बड़ेगा। हर एक मनुष्य के प्राण पर जो बुरा करता है क्लेश और संका ठाय का पहले यहूदी पर फिर युनानी पर। पर महिमा और आधर और कल्यान हर एक को मिलेका। जो भला करता है पहले यहूदी को फिर युनानी को। क्योंकि परमेश्वर किसी का पक्ष नहीं करता। इसलिए कि जिन्होंने बिना व्यवस्था पाए पाप किया, वे बिना व्यवस्था के नाश भी होंगे। और जिन्होंने व्यवस्था पाकर पाप किया, उनका दंड व्यवस्था के अनुसार होगा। क्योंकि परमेश्वर के यहां व्यवस्था के सुनने वाले धर्मी नहीं, पर व्यवस्था पर चलने वाले धर्मी ठहराए जाएंगे। फिर जब अन्य जाती लोग जिनके पास व्यवस्था नहीं, स्वभाव ही से व्यवस्था की बातों पर चलते हैं, तो व्यवस्था उनके पास ना होने पर भी, वे अपने लिए आप ही व्यवस्था हैं। वे व्यवस्था की बातें अपने अपने हिर्दाओं में लिखी हुई दिखाते हैं, और उनके विवेक की कवाही देते हैं, और अपने पर भरोसा रखता है, कि मैं अंधों का अगुआ, और अंधकार में पड़े हुएं को जियोती, और बुद्धिहीनों का सिखाने वाला, और बालकों का उपदेशक हुँ, और ग्यान और सत्य का नमुना, जो व्यवस्था में है, मुझे मिला है, सो क्या तू, जो औरों को सिखाता है, अपने आपको नहीं सिखाता है, क्या तू, जो चोरी ना करने का उपदेश देता है, आप भी चोरी करता है, तू जो कहता है, व्यभिचार ना करना, क्या आप ही व्यभिचार करता है? तू जो मूरतों से घ्रणा करता है, क्या आप ही मंदिरों को लूटता है? तू जो व्यवस्था के विशे में खबंड करता है, क्या व्यवस्था ना मान कर परमेश्वर का अनाधर करता है? क्योंकि तुम्हारे कारण अन्य जातियों में परमेश्वर के नाम की निंदा की जाती है। जैसा लिखा भी है। यदि तू व्यवस्था पर चले, तो खतने से लाब तो है, परंतु यदि तू व्यवस्था को ना माने, तो तेरा खतना बिन खतना की दशा ठहरा। सो यदि खतना रहित मनुष्य व्यवस्था की विधियों को माना करे तो क्या उसकी बिना खतना की दशा खतने के बराबर ना की नी जाएगी और जो मनुष्य जाती के कारण बिन खतना रहा यदि वो व्यवस्था को पूरा करे तो क्या तुझे जो लेक पाने और खतना किये जाने पर भी व्यवस्था को माना नहीं करता है, दोशी ना ठेराएगा, क्योंकि वो यहूदी नहीं, जो प्रगट में यहूदी है, और ना वो खतना है, जो प्रगट में है, और देह में है, यहूदी वही है, जो मन में है, और खतना वही है, जो हिर्दय का और आत्मा में है ना कि लेख का, ऐसे की प्रशंसा मनुश्यों की ओर से नहीं, परंतु परमेश्वर की ओर से होती है अध्याय तीन सो यहूदी की क्या बढ़ाई, अथ्वा खतने का क्या लाब, हर प्रकार से बहुत कुछ पहले तो ये कि परमेश्वर के वचन उनको सौपे गए यदि कितने विश्वास खाती निकले भी, तो क्या हुआ? क्या उनके विश्वास खाती होने से परमेश्वर की सच्चाई व्यर्त ठहरेगी? कदा भी नहीं, वरन परमेश्वर सच्चा और हर एक मनुश्य जूठा ठहरे जिससे तू अपनी बातों में धर्मी ठहरे और न्याय करते समय तू जय पाए सो यदि हमारा अधर्म परमेश्वर की धार्मिक्ता ठहरा देता है, तो हम क्या कहें? क्या ये कि परमेश्वर जो क्रोध करता है अन्याई है? ये तो मैं मनुष्य की रुईती पर कहता हूँ, कदा भी नहीं, नहीं तो परमेश्वर क्यों कर जगत का न्याय करेगा? यदि मेरे छूट के कारण परमेश्वर की सच्चाई उसकी महिमा के लिए अधिक करके प्रकट हुई तो फिर क्यों पापी की नाई में दंड के योग्य ठहराया जाता हूँ और हम क्यों बुराई ना करें कि भलाई निकले जब हम पर यही दोश लगाया भी जाता है कि हम उनसे अच्छे हैं कभी नहीं क्योंकि हम यहूदियों और युनानियों दोनों पर ये दोश लगा चुके हैं तिवे सब के सब बात के वश में जैसा लिखा है कि कोई धर्मी नहीं एक भी नहीं कोई समझदार नहीं कोई परमेश्वर का खोजने वाला नहीं सब भटक गए हैं सब के सब निकम्मे बन गए हैं कोई भलाई करने वाला नहीं एक भी नहीं उनका गला खुली हुई कब्र है उन्होंने अपनी जीभों से चल किया है उनके होटों में सापों का विश है उनका मूँ श्राप और कड़वाहट से भरा है उनके पाम लहू बहाने को फुर्तीले है उनके मार्गों में नाश और क्लेश है उन्होंने कुशल का मार्ग नहीं जाना उनकी आखों के सामने परमेश्वर का भय नहीं हम जानते हैं कि व्यवस्था जो कुछ कहती है उन्हीं से कहती है जो व्यवस्था के आधीन है जिससे हर एक मूँ बंद किया चाए और सारा संसार परमेश्वर के दंड के योग के ठहरे क्योंकि व्यवस्था के कामों से कोई प्राणी उसके सामने धर्मी नहीं ठहरेगा कारण कि व्यवस्था के द्वारा बाप की पहचान होती है पर अब बिना व्यवस्था परमेश्वर की वो धार्मिक्ता प्रगठ हुई है जिसकी कवाही व्यवस्था और भविश्य द्वक्ता देते हैं अर्थात परमेश्वर की वो धार्मिक्ता जो मसीही पर विश्वास करने से सब विश्वास करने वालों के लिए हैं क्योंकि कुछ भेद नहीं सबने पात किया है और परमेश्वर की महिमा से रहित है परंतु उसके अनुग्रह से उस छुटकारे के द्वारा जो मसी इशु में है सेंत मेंत धर्मी ठहराय जाते हैं उसे परमेश्वर ने उसके लोहु के कारण एक ऐसा प्राश्चित ठहराया जो विश्वास करने से कारेकारी होता है कि जो पाक पहले किये गए और जिनकी परमेश्वर ने अपनी सहनशीलता से आनाकानी की उनके विशे में वो अपनी धर्मिक्ता प्रगट करें वरन इसी समय उसकी धर्मिक्ता प्रकट हो कि जिससे वो आप ही धर्मी ठहरे और यिशू पर विश्वास करे उसका भी धर्मी ठहराने वाला हो तो घमंड करना कहा रहा उसकी तो जगा ही नहीं कौन सी व्यवस्था के कारण से क्या कर्मों की व्यवस्था से नहीं, वरन विश्वास की व्यवस्था के कारण। इसलिए हम इस परिणाम पर पहुँचते हैं कि मनुष्य व्यवस्था के कामू के बिना विश्वास के तुवारा धर्मी ठहराता है। और खतना रहितों को भी विश्वास के द्वारा धर्मी ठहराएगा। तो क्या हम विश्वास के द्वारा व्यवस्था को व्यर्थ ठहराते हैं। कदा भी नहीं, वरन व्यवस्था को स्थिर करते हैं। अध्याय चार सो हम क्या कहें कि हमारे शारिडिक पिता इब्राहिम को क्या प्राप्त हुआ? यदि इब्राहिम कामू से धर्मी ठराया जाता, तो उसे खमंट करने ही जगा होती. परन्तु परमेश्वर के निकट नहीं, पवित्र शास्त्र क्या कहता है? ये कि इब्राहिम ने परमेश्वर पर विश्वास किया और ये उसके लिए धार्मिक्ता दिना गया. काम करने वाले की मच्टूरी देना दान नहीं, परन्तु हक समझा जाता है. परन्तु जो काम नहीं करता, वरन्भक्तिहीन के धर्मी ठहराने वाले पर विश्वास करता है, उसका विश्वास उसके लिए धार्मिक्ता गिना चाता है. जिसे परमेश्वर बिना कर्मों के धर्मी ठहराता है, उसे दाउद भी धन्य कहता है, कि धन्य वे हैं जिनके अधर्म ख्षमा हुए और जिनके पाप धापे गए, धन्य है वो मनुष्य जिसे परमेश्वर पापी ना ठहराए. तो ये धन्य कहना, क्या खतना वालू के हिलिए है, या खतना रहितों के लिए भी? हम ये कहते हैं, कि इबराहिम के लिए उसका विश्वास धार्मिक्ता गिना गया, तो वो क्यों कर गिना गया? खतने की दशा में या बिना खतने की दशा में खतने की दशा में नहीं परन्तु बिना खतने की दशा में और उसने खतने का चिन्ह पाया कि उस विश्वास की धर्मिक्ता पर छाप हो जाए जो उसके बिना खतने की दशा में रखा था जिससे वो उन सब का पिता ठहरे जो बिना खतने की दशा में विश्वास करते हैं और की वे भी धर्मी ठहरे और उन खतना किये हूँ का पिता हो चुना केवल खतना किये हुए हैं परंतु हमारे पिता इबराहीम के उस विश्वास की लीक पर भी चलते हैं जो उसने बिन खत्ने की दशा में किया था। क्योंकि ये प्रतिग्या, कि वो जगत का वारिस होगा, ना इबराहिम को, ना उसके वंच को व्यवस्था के द्वारत दी कई थे। परंतु विश्वास की धार्मिक्ता के द्वारा मिली। क्योंकि यदि व्यवस्था वाले वारिस हैं, तो विश्वास व्यर्थ और प्रतिग्या निश्फल ठेरी। व्यवस्था तो क्रोध उपचाती हैं, और जहां व्यवस्था नहीं, वहां उसका टालना भी नहीं। इसी कारण वो विश्वास के द्वारा मिलती है, कि अनुग्रह की रीती पर हो, कि प्रतिग्या सब वंश के लिए द्रिड हो, ना कि केवल उसके लिए जो व्यवस्था वाला है, वरन उनके लिए भी जो इब्राहिम के समान विश्वास वाले हैं, वही तो हम सब का पिता है, जैसा लिखा है, कि मैंने तुझे बहुत सी जातियों का पिता ठहराया है, उस परमेश्वर के सामने, जिस पर उसने विश्वास किया, और जो मरे हूँ को जिलाता है, और जो बाते हैं ही नहीं, उनका नाम ऐसा लेता है, कि मानुवे हैं, उसने निराशा में भी आशा रख कर विश्वास किया, इसलिए, कि उस वचन की अनुसार, कि तेरा वन्ष ऐसा होगा, वो बहुत सी जातियों का पिता हो, और वो, जो एक सो वर्ष का था, अपने मरे हुए से शरीर, और सारा के गर्भ की मरी हुई की सी दशा जान कर भी, विश्वास में निर्बल ना हुआ, ना उसने अविश्वासी होकर परमेश्वर की प्रतिग्या पर संदेह किया, पर विश्वास में द्रिड होकर उसने परमेश्वर की महिमा की, और निश्चय जाना, कि जिस बात की उसने प्रतिग्या की है, वो उसे पूरी करने को भी सामर्थी है, इस कारण, ये उसके धार्मिक्ता गिना गया और ये वचन कि विश्वास उसके लिए धार्मिक्ता गिना गया ना केवल उसी के लिए लिखा गया वरन हमारे लिए भी जिनके लिए विश्वास धार्मिक्ता गिना चाहेगा अर्थार हमारे लिए, जो उस पर विश्वास करते हैं, जिसने हमारे प्रभु येशु को मरे हुओं में से जिलाया, वो हमारे अपराधुं के लिए पकड़वाया गया, और हमारे धर्मी ठहरने के लिए जिलाया भी गया अध्याय पाँच जिलाया भी घमंट करें, यही जानकर कि क्लेश से धीरच और धीरच से खरा निकलना और खरे निकलने से आशा उत्पन होती है, और आशा से लज्जा नहीं होती, क्योंकि पवित्र आत्मा जो हमें दिया गया है, उसके द्वारा परमेश्वर का प्रेन हमारे मन में डाला गया क्योंकि जब हम निर्बल ही थे, तो मसी ठीक समय पर भक्ती हीनु के लिए मरा, किसी धर्मी जन के लिए कोई मरे, ये तो दुरलब है, परंतु क्या जाने किसी भले मनुष्य के लिए कोई मरने का भी हियाग करें, परंतु परमेश्वर हम पर अपने प्रेम की भलाई इस र तो जब कि हम अब उसके लोहों के कारण धर्मी ठहरे, तो उसके द्वारा क्रोट से क्यों ना बचेगे, क्योंकि बैरी होने की दशा में तो उसके पुत्र की मृत्यू के द्वारा हमारा मेल परमेश्वर के साथ हुआ, फिर मेल हो जाने पर उसके चीवन के कारण हम हुआ है परमेश्वर के विशे खमंड भी करते हैं इसलिए जैसा एक मनुष्य के द्वारा पाप जगत में आया और पाप के द्वारा मृत्यू आई और इस रीती से मृत्यू सब मनुष्यों में फैल गई इसलिए कि सब ने पाप किया क्योंकि व्यवस्था के दिये जाने तक पाप जगत में तो था परन्तु जहां व्यवस्था नहीं वहां पाप किना नहीं जाता तो भी आदम से लेकर मूसा तब मृत्यु ने उन लोगों पर भी राज्ज किया जिन्होंने उस आदम के अपरात की नाई जो उस आने वाले का चिन्न है पापना किया पर जैसा अपरात की दशा है वैसी अनुग्रह के वर्दान की नहीं क्योंकि जब एक मनुष्य के अपरात से बहुत लोग मरे तो परमेश्वर का अनुग्रह है और उसका जो दान एक मनुष्य के अर्थात येशु मसी के अनुग्रह से हुआ बठेरे लोगों पर अवश्य ही अधिकाई से हुआ जैसा एक मनुष्य के पात करने का फल हुआ, वैसा ही दान की दशा नहीं, क्योंकि एक ही के कारण दंड की आग्या का फैसला हुआ, परन्तु बहुत धेरे अपराधुं से ऐसा वर्दान उत्पन हुआ, कि लोग धर्मी ठेरे, क्योंकि जब एक मनुष्य के अपराध के कारण मृत्यू ने उस एक ही के द्वारा राज्य किया, तो जो लोग अनुग्रहे और धर्म रूपी वर्दान बहुत आयत से पाते हैं, वे एक मनुष्य के अर्थार यिशू मसी के द्वारा अवश्य ही अनंत जीवन में राज्य कर सब मनुष्यों के लिए जीवन के निम्मे धर्मी ठहराए जाने का कारण हुआ, क्योंकि जैसा एक मनुष्य के आग्या ना मानने से बहुत लोग पापी ठहरें, वैसे ही एक मनुष्य के आग्या मानने से बहुत लोग धर्मी ठहरेंगे, और व्यवस्था बीच में आ गई कि अपराग बहुत हो, परंतु जहां पाप बहुत हुआ, वहां अनुग्रह उससे भी कहीं अधिक हुआ, कि जैसा पाप ने मृत्यू फैलाते हुए राज्य किया, वैसा ही हमारे प्रभू, यिशू मसी के द्वारा, अनुग्रह भी अनन्त जीवन के लिए धर्मी ठेराते हुए राज्य करें। अध्याएच्छे सो हम क्या कहें? क्या हम पाप करते रहें? कि अनुग्रह बहुत हो? कदा भी नहीं. हम जब पाप के लिए मर कए, तो फिर आगे को उसमें क्यों कर जीवन बिताएं? क्या तुम नहीं जानते कि हम जितनों ने मसीही यिशू का बप्तिस्मा लिया, तो उसकी मृत्यू का बप्तिस्मा लिया. सो उस मृत्यू का बप्तिस्मा पाने से हम उसके साथ गाड़े गए, ताकि जैसे मसीही पिता की महिमा के द्वारा मरे हुओं में से जिलाया गया, वैसे ही हम भी नए जीवन की सी चाल चलें. क्योंकि यदि हम उसकी मृत्यू की समानता में उसके साथ चुट गए हैं, तो निश्चे उसके जी उठने की समानता में भी जुट जाएंगे. क्योंकि हम जानते हैं कि हमारा पुराना मनुश्यत्व उसके साथ कुरूस पर चड़ाया गया ताकि पाप का शरीर व्यर्थ हो जाए ताकि हम आगे को पाप के दासत्व में ना रहें क्योंकि जो मर गया वो पाप से छूट कर धर्मी ठेरा सो यदि हम मसीह के साथ मर गए तो हमारा विश्वास ये है कि उसके साथ जीएंगे भी क्योंकि ये जानते हैं कि मसीह मरे हुओं में से जी उठकर फिर मरने का नहीं उस पर फिर मृत्यों की प्रभुता नहीं होने की क्योंकि वो जो मर गया तो पाप के लिए एक ही बार मर गया परंतु जो जीवित है तो परमेश्वर के लिए जीवित है ऐसे ही तुम भी अपने आपको पाप के लिए तो मरा परंतु परमेश्वर के लिए मसीही यिशु में जीवित समझो इसलिए पाप तुम्हारे मरनहार शरीर में राज्य ना करे कि तुम उसकी लालसाओं के अधीन रहो और ना अपने अंगों को अधर्म के हथियार होने के लिए पाप को सौपो पर अपने आपको मरे हुओ में से जी उठा हुआ जानकर परमेश्वर को सौपो और अपने अंगों को धर्म के हथियार होने के लिए तुम परमेश्वर को सौपो और तुम पर पाप की प्रभुता ना होगी क्योंकि तुम व्यवस्था के आधीन नहीं, वरन अनुगरह के आधीन हो तो क्या हुआ? क्या हम इसलिए पाप करें कि हम व्यवस्था के अधीन नहीं, वरन अनुग्रह के अधीन हैं? कदा पी नहीं, क्या तुम नहीं जानते? कि जिसकी आग्या मानने के लिए तुम अपने आपको दासों की नई सौंप देते हो, उसी के दासों? और जिसकी मानते हो, चाहे पाप के जिसका अंत मृत्यु है, चाहे आग्या मानने के जिसका अंत धर्मिक्ता है, परन्तु परमेश्वर का धन्यवात हो, कि तुम जो पाप के दास थे, मन से उस उपदेश के मानने वाले हो गए, जिसके साचे में ठाले गए थे, और पाप से छोड़ाये जाकर धर्म के दास हो गए, मैं तुम्हारी शारीरिक दुरबलता के कारण, मनुश्यों की रीती पर कहता हूँ, जैसे तुमने अपने अंगों को कुकर्म के लिए अशुधता और कुकर्म के दास करके सौपा था, वैसे ही अब अपने अंगों को पवित्रता के अन्हें लिए धर्म के दास करके सौप्तो जब तुम पाप के दास थे, तो धर्म की ओर से स्वतंत्र थे, सो जिन बातों से अब तुम लज्जित हो उनसे उस समय क्या फ्ल पाते थे, क्योंकि उनका अंध तो मृत्यू है परंतु, अब पाप से स्वतंत्र होकर और पर्मेश्वर के दाश बनकर तुमको प्ल मिला, जिस से पवित्रता प्राप्त होती है और उसका परिणाम अनन्त जीवन है. क्योंकि पाप की मजदूरी तो मृत्यु है, परन्तु परवेश्वर का वर्दान, हमारे प्रभु मसीही यिशु में अनन्त जीवन है. अध्याय साथ हे भाईयों, क्या तुम नहीं जानते? मैं व्यवस्था के जानने वालों से कहता हूँ कि जब तक मनुष्य जीवित रहता है, तब तक उस पर व्यवस्था की प्रभुता रहती है. क्योंकि व्यवाहिता इस्त्री व्यवस्था के अनुसार अपने पती के जीते जी उससे बंधी है, परन्तु यदि पती मर जाए, तो वो उस व्यवस्था से छूट गई, यहां तक कि यदि किसी दूसरे पुरुष्की हो जाए, तो व्यभी चारणी कहलाएगी, परन्तु यदि पती मर जाए, तो वो उस व्यवस्था से छूट गई, यहां तक कि यदि किसी दूसरे पुरुष्की भी हो जाए, तो भी व्यभी चारणी ना ठेरेगी, सो हे मेरे भाईयों, तुम भी मसी की देह के द्वारा, व्यवस्था के लिए मरे हुए बन गए, कि उस दूसरे के हो जाओ, जो मरे हुओ में से ची उठा, ताकि हम परमेश्वर के लिए फल लाए, क्योंकि जब हम शारिरिक थे, तो पाप की अभिलाशाई, जो व्यवस्थ के द्वारा थी, मृत्यों का फल उत्पन करने के लिए हमारे अंगों में काम करती थी, परन्तु जिसके बंधन में हम थे, उसके लिए मरकर, अब व्यवस्था से ऐसे छूट गए, कि लेक की पुरानी रीती पर नहीं, वरन आत्मा की नहीं रीती पर सेवा करते हैं, तो हम क्या कहें, क्या व्यवस्था पाप है, कदा भी नहीं, वरन बिना व्यवस्था के मैं पाप को नहीं पहचानता, व्यवस्था यदि ना कहती के लालच मत कर, तो मैं लालच को ना जानता, परन्तु पाप ने अवसर पाकर आग्या के द्वारा, मुझ में सब प्रकार का लाला चुद्पन किया, क्योंकि बिना व्यवस्था पाप मुर्दा है, मैं तो व्यवस्था बिना पहले जीविन था, परन्तु जब आग्या आई, तो पाप जी गया, और मैं मर गया, और वही आग्या, जो जीवन के लिए थी, मेरे लिए मृत्यू का कारण ठहरी, क्योंकि पाप ने अवसर पाकर, आग्या के दुआरा मुझे बहकाया, और उसी के दुआरा मुझे मार भी डाला, इसलिए व्यवस्था पवित्र है, और आग्या भी ठीक और अच्छी है, तो क्या वो जो अच्छी थी, मेरे लिए मृत्यू ठहरी, कदा भी नहीं, परन्तु पाप, उस अच्छी वस्थू के दुआरा मेरे लिए मृत्यू का उत्पन करने वाला हुआ, क्यों उसका पाप होना प्रगट हूँ, और आग्या के दुआरा पाप बहुत ही पाप मैठ है, क्योंकि हम जानते हैं, कि व्यवस्था तो आत्मिक है, परन्तु मैं शा परन्तु जिस से मुझे घ्रणा आती है, वही करता हूँ, और यदि जो मैं नहीं चाहता वो करता हूँ, तो मैं मान लेता हूँ, कि व्यवस्था भली है, तो ऐसी दशा में उसका करने वाला मैं नहीं, वरन पाप है, जो मुझ मैं बसा हुआ है, क्योंकि मैं जानता हूँ क कि मुझ में अर्थात मेरे शरीर में कोई अच्छी वस्तु वास नहीं करती। इच्छा तो मुझ में है, परन्तु भले काम उससे बन नहीं पड़ते। क्योंकि जिस अच्छे काम की मैं इच्छा करता हूँ, वो तो नहीं करता। परन्तु जिस बुराई की इच्छा नहीं करता, वही किया करता। यदि मैं वही करता हूँ जिसकी इच्छा नहीं करता, तो उसका करने वाला मैं नारा। परंतु पाप जो मुझ में बसा हुआ है सो मैं ये व्यवस्था पाता हूँ कि जब भलाई करने की इच्छा करता हूँ तो बुराई मेरे पास आती है मैं भीतरी मनुश्यत्व से तो परमेश्वर की व्यवस्था से बहुत प्रसन रहता परंतु मुझे अपने अंगों में दूसरे प्रकार की व्यवस्था दिखाई पड़ती है जो मेरी बुद्धी की व्यवस्था से डड़ती है और मुझे पाप की व्यवस्था के पंधन में डालती है जो मेरे अंगों में है मैं कैसा भागा मनुष्य मुझे स्मृत्यों की देह से कौन छुड़ाईगा मैं अपने प्रभु येशु मसी के द्वार परमेश्वर का धन्यवाद करता हूं निरान में आप उध्धी से परमेश्वर की विवस्था का है परन्तु शरीर से पाप की व्यवस्था का सेवन करता हूं अध्याए आठ सो अब जो मसी येशु में है उन पर दंड की आक्या नहीं क्योंकि वे शरीर के अनुसार नहीं वरन आत्मा के अनुसार चलते हैं जीवन के आत्मा की व्यवस्था ने मसी येशु में मुझे पाप की और मृत्यों की व्यवस्था से स्वतंत्र कर दिया क्योंकि जो काम व्यवस्था शरीर के कारण दुर्बल होकर ना कर सकी उसको परमेश्वर ने किया अर्थात अपने ही पुत्र को पाप में शरीर की समानता में और पाप के बलिदान होने के लिए भेज कर शरीर में पाप पर दंड की आक्याती इसलिए कि व्यवस्था की विधी हम में जो शरीर के अनुसार नहीं वरन आत्मा के अनुसार चलते हैं पूरी की जाए क्योंकि शारीरिक व्यक्ति शरीर की बातों पर मन लगाते हैं परंतु आध्यात में आत्मा की बातों पर मन लगाते हैं शरीर पर मन लगाना तो मृत्यू है, परन्तु आत्मा पर मन लगाना जीवन और शांती है, क्योंकि शरीर पर मन लगाना तो परमेश्वर से बैर रखना है, क्योंकि ना तो परमेश्वर की वेवस्था के आधीन है, और ना हो सकता है, और जो शारीरिक दशा में हैं, वे परम इश्वर का आत्मा तुम में बसता है, तो तुम शारीरिक दशा में नहीं, परन्तु आत्मिक दशा में। यदि किसी में मसीह का आत्मा नहीं, तो वो उसका जन नहीं। और यदि मसीह तुम में है, तो देह पाप के कारण मरी हुई है, परन्तु आत्मा धर्म के कारण जीवत और यदि उसी का आत्मा, जिसने यिशु को मरे हुओ में से चिलाया, तुम में बसा हुआ है, तो जिसने मसी को मरे हुओ में से चिलाया, वो तुम्हारी मरनहार देहु को भी अपने आत्मा के त्वारा, जो तुम में बसा हुआ है, चिलाएगा सोहे भाईयों, हम शरीर के कर्ज़दार नहीं, कि शरीर के अनुसार दिन काटे, क्योंकि यदि तुम शरीर के अनुसार दिन काटोगे, तो मरोगे, यदि आत्मा से देह की क्रियाओं को मारोगे, तो जीवित रहोगे. इसलिए, कि जितने लोग परमेश्वर के आत्मा के चलाय चलते हैं, वे ही परमेश्वर के पुत्र हैं, क्योंकि तुम को दासत के आत्मा नहीं मिली, ये फिर भैबीत हो, परन्तु ले पालक पन की आत्मा मिली है, जिससे हम हे अब्बा, हे पिता कहकर बुकारते हैं, आत्मा आप ही हमारी आत्मा के साथ कवाही देता है, कि हम परमेश्वर की संतान हैं, और यदि संतान हैं, तो वारिस भी, वरन परमेश्वर के वारिस, और मसीह के संगी वारिस हैं, जबकि हम उसके साथ दुख उठाएं, कि उसके साथ महिमा भी पाएं, क्योंकि मैं समझता हूँ, कि इस समय के दुखnen और क्लेश उस महिमा के सामने जो हम पर प्रकठ होने वाली है कुछ भी नहीं है क्योंकि इस रिष्टी बड़ी आशा भरी दृष्टी से पर्मेश्वर के पुत्रों के प्रकठ होने की बाट जो रही है क्योंकि स्रिष्टी अपने इच्छा से नहीं, पर आधीन करने वाले की ओर से विर्थता के आधीन इस आशा से की गई कि स्रिष्टी भी आप ही विनाश के दासत्व से छुटकारा पाकर परमेश्वर की संतानों की महिमा की स्वतंत्रता प्राप्त करेगी क्योंकि हम जानते हैं कि सारी स्रिष्टी अब तक मिलकर कहरती और पीडाओं में पड़ी तडपती हैं और केवल वही नहीं पर हम भी जिनके पास आत्मा का पहला फल है आप ही अपने में कहरते हैं और लेपाला खोने की अर्थात अपनी देह के छुटकारे की बाट जोते हैं आशा के द्वारा तो हमारा उध्धार हुआ है परन्तु जिस स्वस्तु की आशा की जाती है यदि वो देखने में आये हैं तो फिर आशा कहां रही क्योंकि जिस स्वस्तु को कोई देख रहा है तो उसकी आशा क्या करेगा परन्तु जिस स्वस्तु को हम नहीं देखते हैं यदि उसकी आशा रखते हैं, तो धीरज से उसकी बाट जोहते भी हैं। इसी रीती से आत्मा भी हमारी दुर्बलता में सहयता करता है। क्योंकि हम नहीं जानते कि प्रार्थना किस रीती से करना चाहिए। परंतु आत्मा आप ही ऐसी आहें भर-भर कर जो बयान से बाहर है, हमारे लिए विनिती करता है। और मनों का जांचने वाला जानता है कि आत्मा की मनसा क्या है। क्योंकि वो पवित्र लोगों के लिए परमेश्वर की इच्छा के अनुसार विनिती करता है। और हम जानते हैं कि जो लोग परमेश्वर से प्रेम रखते हैं, उनके लिए सब बातें मिलकर भलाई ही को उत्पन करती है, अर्थात उनहीं के लिए जो उसकी इच्छा के अनुसार बुलाए हुए हैं, क्योंकि जिन्हें उसने पहले से जान लिया है, उन्हें पहले से ठहरा भी है, कि उसके पुत्र के स्वरूप में हूँ, ताकि वो बहुत भाईयों में पही लोठा ठहरे, फिर जिन्हें उसने पहले से ठहराया, उन्हें बुलाया भी, और जिन्हें बुलाया, उन्हें धर्मी भी ठहराया है, और जिन्हें धर्मी ठहराया, उन्हें महिमा भी दी है, सो हम इन बातों के विशे में क्या कहें, यदि परमेश्वर हमारी ओर है, तो हमारा विरोधी कौन हो सकता है, जिसने अपने निजपुत्र को भी ना रख छोड़ा, परंतु उसे हम सब के लिए दे दिया, वो उसके साथ हमें और सब कुछ क्यों कर ना देगा, परमेश्व पर वो है, चोन को धर्मी ठहराने वाला है, फिर कौन है जो दंड की आग्या देगा, मसी वो है जो मर कया, वरन मुर्दों में से जी भी उठा, और परमेश्वर की दाहिनी ओर है, और हमारे लिए निवेदन भी करता है, कौन हम को मसी के प्रेम से अलग करेगा, क्या क्लेश या संकट, या उपद्रफ, या अका, या नंगाई, या जोखिम, या तलवा, चैसा लिखा है, कि तेरे लिए हम दिन धर खात किये जाते हैं, हम बद होने वाली भेडों की नाई गिने गए हैं, बरन तु इन सब बातों में, हम उसके द्वारा, जिसने हम से प्रेम किया है, जैवंत से भी बढ़कर हैं, क्योंकि मैं निश्चय जानता हूं, कि ना मृत्यू, ना जीवन, ना स्वर्गदूद, ना प्रधानताई, ना वर्तमान, ना भविश्य, ना सामर्थ, ना उचाई, ना गहराई, और ना कोई और स्रिष्टी हमें परमेश्वर के प्रेम से, ज अध्याए नौ जाता है, क्योंकि मैं यहां तक चाहता था, कि अपने भाईयों के लिए, जो शरीर के भाव से, मेरे कुटुम्बी हैं, आप ही मसीही से शापित हो जाता, वे इस्राइली हैं, और ले पालकपन का हक, और महिमाई, और वाचाएं, और व्यवस्था, और उपासना और प्रति ज्याएं उन्ही की हैं, पुर्खे भी उन्ही के हैं, और मसी भी शरीर के भाव से उन्ही में से हुआ, जो सब के उपर परम परमेश्वर, युगान युग धन है, आमी, परंतु ये नहीं, कि परमेश्वर का वचन टल गया, इसलिए, कि जो इस्राइल के वन्शज हैं, वे सब इस्राइली नहीं, और ना इबराहीम के वन्श होने के कारण, सब उनकी संतान ठेरे, परंतु लिखा है, कि इस हाग ही से तेरा वन्श कहलाएगा, अर्थात, शरीर की संतान परमेश्वर की संतान नहीं, परंतु प्रतिग्या के संतान वन्श किने जाते हैं, क्योंकि प समय के अनुसार आऊंगा और सारा के पुत्र होगा और केवल यहीं नहीं परन्तु जब रिबका भी एक से अर्थात हमारे पिता इस हाक से गर्भवती थी और अभी तक ना तो बालक चन में थे और ना उन्होंने कुछ भला या बुरा किया था उसने कहा कि जेठा छुटके का दास होगा इसलिए कि परमेश्वर की मन्सा जो उसके चुन लेने के अनुसार है कर्मों के कारण नहीं परन्तु बुलाने वाले पर बनी रहे जैसा लिखा है मैंने याकूब से प्रेम किया परन्तु ऐसों को अप्रिय जाना सो हम क्या कहें क्या परमेश्वर के यहां अन्याए है कदा भी नहीं क्योंकि वो मूसा से कहता है मैं जिस किसी पर दया करना चाहूं उस पर दया करूंगा और जिस किसी पर कृपा करना चाहूं उसी पर कृपा करूंगा सो ये ना तो चहने वाले की ना दोड़ने वाले की परंतु दया करने वाले परमेश्वर की बात है क्योंकि पवित्र शास्त्र में फिरौन से कहा गया मैंने तुझे इसी लिए खड़ा किया है कि तुझ में अपनी सामर्थ दिखाऊं और मेरे नाम का प्रचार सारी प्रित्वी पर हो सो वो जिस पर चाहता है उस पर दया करता है और जिसे चाहता है उसे कठोर कर देता है सो तु मुझसे कहेगा वो फिर क्यों दोश लगाता है कौन उसकी इच्छा का सामना करता है हे मनुष्य भला तु कौन है जो परमेश्वर का सामना करता है क्या गड़ी हुई वस्तु गषने वाले से कह सकती है कि तुने मुझे ऐसा क्यों बनाया है क्या कुमहार को मिट्टी पर अधिकार नहीं कि एक ही लोंदे में से एक बर्तन आदर के लिए और दूसरे को अनादर के लिए बनाए तो इसमें कौन सी अचंभे की बात है कि परमेश्वर ने अपना क्रोध दिखाने और अपनी सामर्थ प्रकट करने की इच्छा से क्रोध के बर्तनों की जो विनाश के लिए तैयार किये गए थे बड़े धीरत से सही और दया के बर्तनों पर जिन्हें उसने महिमा के लिए पहले से तैयार किया अपने महिमा के धन को प्रकट करने की इच्छा की अर्थात हम पर जिन्हें उसने ना केवल यहूदियों में से वरन अन्य जातियों में से भी बुलाया जैसा वो होशे की पुस्तक में भी कहता है कि जो मेरी प्रजा न थी उन्हें मैं अपनी प्रजा कहूंगा और जो प्रिया न थी उसे प्रिया कहूंगा और ऐसा होगा कि जिस जगह में वे उनसे ये कहा गया था कि तुम मेरी प्रजा नहीं हो उसी जगह वे जीवते परमेश्वर की संतान कहलाएंगे और यहशेया इस्राइल के विशे में पुकार कर कहता है कि जाहे इस्राइल की संतानों की किंती समुद्र के बालू के बराबर हो तो भी उन में से थोड़े ही बचेंगे क्योंके प्रभू अपना वचन पृत्वी पर पूरा करके धार्मिक्ता से शीक्र उसे सिथ करेगा जैसा यह शया ने पहले भी कहा था कि यदि सेनाओं का प्रभू हमारे लिए कुछ वन्ष न छोड़ता तो हम सदोम की नाई हो जाते और अमोरा के सरीखे ठहरते सो हम क्या कहें ये कि अन जातियों ने जो धार्मिक्ता की खोच नहीं करते थे धार्मिक्ता प्राप्त की अर्थात उस धार्मिक्ता को जो विश्वास से है परन्तु इस्राइली जो धर्म की व्यवस्था की खोच करते हूं उस व्यवस्था तक नहीं पहुचे किसलिए इसलिए कि वे विश्वास से नहीं परन्तु मानो कर्मों से उसकी खोच करते थे उन्होंने उस ठोकर के पत्थर पर ठोकर खाई जैसा लिखा है देखो मैं सियोन में एक ठेस लगने का पत्थर और ठोकर खाने की चटान रखता हूँ और जो उस बर विश्वास करेगा वो लज्जित न होगा अध्यायद दस हे भाईयों मेरे मन की अभिलाशा और उनके लिए परमेश्वर से मेरी प्रार्थना है कि वे उध्धार पाएं क्योंकि मैं उनकी गवाही देता हूँ क्योंको परमेश्वर के लिए धुन रहती है परंत बुद्धिमानी के साथ नहीं क्योंकि वे परमेश्वर की धार्मिक्ता से अंजान होकर और अपनी धार्मिक्ता स्थापन करने का यत्न करके परमेश्वर की धार्मिक्ता के आधी ना हुए क्योंकि हर एक विश्वास करने वाले के लिए धारमिक्ता के निम्मित मसीही व्यवस्था का अंत है क्योंकि मूसा ने ये लिखा है जो मनुष्य उस धार्मिक्ता पर जो व्यवस्था से है चलता है वो इसी कारण धीवित रहेगा परन्त जो धार्मिक्ता विश्वास से है वो यों कहती है तू अपने मन में ये न कहना कि स्वर्ग पर कौन चढ़ेगा अर्थात मसीह को उतार लाने के लिए या गहिराव में कौन उतरेगा अर्थात मसीह को मरे हुओं में से जिला कर उपर लाने के लिए परन्त तू क्या कहती है ये के वचन तेरे निकट है तेरे मुह में और तेरे मन में है ये वही विश्वास का वचन है जो हम प्रचार करते हैं कि यदि तू अपने मूँ से येशु को प्रभु जानकर अंगी कार करे और अपने मन से विश्वास करे कि परमेश्वर ने उसे मरे हुँ में से जिलाया तो तू निश्चय उध्धार पाएगा क्योंकि धार्मिक्ता के लिए मन से विश्वास किया चाता है और उध्धार के लिए मूँ से अंगी कार किया चाता है क्योंकि पवित्र शास्त्र ये कहता है कि जो कोई उस पर विश्वास करेगा वो लज्जित ना होगा यहूदियों और यूनानियों में कुछ भेद नहीं इसलिए कि वो सब का प्रभू है और अपने सब नाम लेने वालों के लिए उदार है क्योंकि जो कोई प्रभू का नाम लेगा वो उधार पाएगा फिर जिस पर उन्होंने विश्वास नहीं किया वे उसका नाम क्यों कर ले और जिसकी नहीं सुनी उस पर क्यों कर विश्वास करे और प्रचारक बिना क्यों कर सुने और यदी भेजे न जाएं तो क्यों कर प्रचार करें जैसा लिखा है कि उनके पाव क्या ही सुहावने हैं जो अच्छी बातों का सू समाचार सुनाते हैं परन्तु सब ने उस सू समाचार पर कान ना लगाया यशायाह कहता है हे प्रभु किसने हमारे समाचार की प्रदीती की है सू विश्वास सुनने से और सुनना मसीह के वचन से होता है परन्तु मैं कहता हूँ क्या उन्होंने नहीं सुना, सुना तो सही, क्योंकि लिखा है, कि उनके स्वर सारी प्रित्वी पर और उनके वचन जगत की जोर तक पहुच गए हैं, फिर मैं कहता हूँ, क्या इस्राहिली नहीं जानते थे, पहले तो मूसा कहता है, मैं उनके द्वारा जो जाती नहीं, तुम्हारे मन में जलन उपजाऊंगा, मैं एक मूढ़ जाती के द्वारा तुम्हें रिस दिलाऊंगा, फिर या शायाहर बड़े हियाप के साथ कहता है, जो मुझे नहीं ढूंडते थे, उन्होंने मुझे पा लिया, और जो मुझे भूचते भी न थे, उन पर मैं प्रकट हो गया। परण तो इस्राइल के विशे में वो ये कहता है, कि मैं सारे दिन अपने हाथ एक आग्या ना मानने वाली और विवाद करने वाली प्रजा की और पसारे रहा। अध्याए ग्यारा इसलिए मैं कहता हूँ, क्या परमेश्वर ने अपनी प्रजा को त्याग दिया, कदाल भी नहीं। मैं भी तो इस्राइली हूँ, मैं इब्राहिम के वंश और बिन्यामीन के गोत्र में से हूँ, परमेश्वर ने अपनी उस प्रजा को नहीं त्यागा, जिसे उसने पहले ही से जाना, क्या तुम नहीं जानते कि पवित्र शास्त्र ऐलियाह की कथा में क्या कहता है, वो हे प्रभु उन्होंने तेरे भविश्य द्वक्ताओं को खात किया और तेरी वेदियों को ठा दिया है। मैं ही अकेला बच रहा हूं और वे नेरे प्राण के भी खोजी है। परंतु परमेश्वर से उसे क्या उत्तर मिला। मैंने अपने लिए साथ हजार पुर्शों को रख छोड़ा हैं जिन्होंने बाल के आगे घुटने नहीं टेके हैं। सो इसी रीती से इस समय भी अनुग्रह से चुने हुए कितने लोग बाकी हैं। यदि ये अनुग्रह से हुआ है तो फिर करमों से नहीं। नहीं तो अनुग्रह फिर अनुग्रह नहीं रहा। सो परिणाम क्या हुआ। ये कि इस्राइले जिसकी खोच में हैं वो उनको नहीं मिला। परंतु चुने हुँ को मिला। और शेश लोग कठोर किये गए है। जैसा लिखा है कि परमेश्वर ने उन्हें आज के दिन तक भारी नींद में डाल रखा है। और ऐसी आँखें जो न देखें और ऐसे कान जो न सुने। और दाउद कहता है। उनका खोजन उनके लिए जाल और फंदा और ठोकर और दंड का कारण हो जाए। उनकी आँखों पर अंधेरा च्छा जाए ताके न देखी और तू सदा उनकी पीठ को जुकाए रख सो मैं कहता क्या उन्होंने इसलिए ठोकर खाई की गिर पड़े कदा भी नहीं परंतु उनके गिरने के कारण अन्य जातियों को उधार मिला कि उन्हें जलन हो सो यदि उनका गिरना जगत के लिए धन और उनकी घटी अन्य जातियों के लिए संपत्ती का कारण हुआ तो उनकी भरपूरी से कितना ना होगा मैं तुम अन्य जातियों से ये बाते कहता हूँ जबकि मैं अन्य जातियों के लिए प्रेरित हूँ तो मैं अपनी सेवा की बढ़ाई करता हूँ कि किसी रिती से मैं अपने कुटुम्बियों से जलन करवा कर उन में से कई एक का उधार कराँ क्योंकि जब कि उनका त्याग दिया जाना जगत के मिलाप का कालन हुआ तो क्या उनका ग्रहन किया जाना मरे हुँ में से जी उठने के बराबर ना हुगा जब भेट का पहला पेड़ा पवित्र ठेरा तो पूरा गुंधा हुआ आटा भी पवित्र है और जब जड़ पवित्र ठेरी तो डालियां भी ऐसी ही है और यदि कई एक डालियां तोड़ दी गई और तू जंगली जलपाई होकर उनमें साटा गया और जलपाई की जड़ की चिकनाई का भागी हुआ है तो डालियों पर खमंड ना करना यदि तू घमंड करे तो जान रख की तू जड़ को नहीं परन तू जड़ तुझे संभालती है फिर तू कहेगा डालियां इसलिए तोड़ी गई की मैं साटा ज़ंग भला वे तो अब विश्वास के कारण तोड़ी गई परन तू विश्वास से बना रहता है इसलिए तू अभिमानी ना हो परन तू हाय कर क्योंकि जब परमेश्वर ने स्वाभाविक डालियां ना छोड़ी तो तुझे भी ना छोड़ेगा इसलिए परमेश्वर की क्रिपा और कड़ाई को देख जो गिर गए उन पर कड़ाई परन तू तूझ पर क्रिपा यदि तू उसमें बना रहे नहीं तो तू भी काट डाला जाएगा और वे भी यदि अविश्वास में ना रहे तो साटे जाएंगे क्योंकि परमेश्वर उन्हें फिर साट सकता है क्योंकि यदि तू उस चलपाई से जो स्वभाव से जंगली है काटा गया और स्वभाव के विरुद्ध अच्छी जलपाई में साटा गया तो वे जो स्वभाविक डालियां हैं अपने ही जलपाई में साटे क्यों न जाएंगे हे भाईयों कहीं ऐसा ना हो कि तुम अपने आपको बुद्धी मान समझ लो इसलिए मैं नहीं चाहता कि तुम इस भेट से अंजान रहो कि जब तक अन जातियां पूरी रीती से प्रवेश ना कर लेंगा तब तक इस्राइल का एक भाग ऐसा ही कठोर रहेगा और इस रीती से सारा इस्राइल उत्थार पाएगा जैसा लिखा है कि छुडाने वाला सियोन से आएगा और अभक्ति को याकूब से दूर करेगा और उनके साथ मेरी यही वाचा होगी जबके मैं उनके पापों को दू पूर कर दूँगा अग्या ना मानी कि तुम पर जो दया होती है इससे उन पर भी दया हो क्योंकि परमेश्वर ने सबको आज्याना मानने के कारण बंद कर रखा ताकि वो सब पर दया करें हाँ हाँ परमेश्वर का धन और बुद्धी और ग्यान क्या ही कंभीर है उसके विचार कैसे अधा और उसके मार्ग कैसे अगम है प्रभु की बुद्धी को किसने जाना या उसका मंत्री कौन हुआ या किसने पहले उसे कुछ दिया है जिसका बतला उसे दिया जाए क्योंकि उसकी ओर से और उसी के त्वारा और उसी के लिए सब कुछ है उसकी महिमा युगान युग होती रहे आमीन अध्याए बारा इसलिए हे भाईयों, मैं तुमसे परमेश्वर की दया स्मरन दिला कर विनिती करता हूं कि अपने शरीरों को जीवित और पवित्र और परमेश्वर को भावता हुआ बलिदान करके चड़ाओ यही तुम्हारी आत्मिक सेवा है और इस संसार के सद्रिश ना बनो परन्तु तुम्हारी बुद्धी के नए हो जाने से तुम्हारा चालचलन भी बदलता चाए जिससे तुम परमेश्वर को भली और भावती और सिद्ध इच्छा अनुभाव से मालुम करते रहूँ क्योंकि मैं उस अनुग्रह के कारण जो मुझको मिला है तुम में से हर एक से कहता हूँ कि जैसा समझना चाहिए उस से बढ़कर कोई भी अपने आपको ना समझे पर जैसा परमेश्वर ने हर एक को परिमांग के अनुसार बाट दिया है वैसा ही सुबुद्धी के साथ अपने को समझे क्योंकि जैसे हमारी एक देह में बहुत से अंग है और सब अंगों का एक ही सा काम नहीं वैसा ही हम जो बहुत है मसीही में एक देह होकर आपस में एक दूसरे के अंग है और जबकि उस अनुग्रह के अनुसार जो हमें दिया गया है हमें भिन-भिन वर्दान मिले है तो जिसको भविश्य द्वाणी का दान मिला हो, वो विश्वास के परिमान के अनुसार भविश्य द्वाणी करे यदि सेबा करने का दान मिला हो, तो सेबा में लगा रहे यदि कोई सिखाने वाला हो, तो सिखाने में लगा रहे जो अपदेश अखो वो अपदेश देने में लगा रहे दान देने वाला उदारता से दे जो अगुआई करे वो चाह से करे जो दया करे वो हर्ष से करे प्रेम निश कपठो, बुराई से घ्रना करो फलाई में लगे रहो भाई चारे के प्रेम से एक तूसरे पर दया रखो, परस पर आदर करने में एक तूसरे से पढ़ चलो, प्रयत्म करने में आलसी ना हो, आत्मे कुन माद में भरे रहो, प्रभु की सिवा करते रहो, आशा में आनंदित रहो, क्लेश में स्थिर रहो, प्रार्थना में नित्य लगे रहो, पवित्र लोगों को जो कुछ अवश्य हो, उसमें उनकी साहिता करो, पहुनाई करने में लगे रहो, अपने सताने वालों को आशीश दो, आशीश दो स्राप ना दो, आनंद करने वालों के साथ आनंद करो, और रोने वालों के साथ रो, आपस में एक सा मन रखो, अभिमानी ना हो, परं तु दीनों के साथ संगती रखो अपनी दृष्टी में बुद्धी मान ना हो, बुराई के बदले किसी से बुराई ना करो जो बातें सब लोगों के निकट भली हैं, उनकी चिंता किया करो जहां तक हो सके, तुम अपने भर्षक सब मनुश्यों के साथ मिल मिलाप रखो हे प्रियो, अपना पल्टा ना लेना, परं तु प्रोध को अवसर दो क्योंकि लिखा है, पल्टा लेना मेरा काम है प्रभु कहता है, मैं ही बदला दूँगा परं तु यदि तेरा बैरी भूखा हो, तो उसे खाना खिला यदि प्यासा हो, तो उसे पानी पिला क्योंकि ऐसा करने से तु उसके सिर पर आग के अंकारों का ठेर लगाएगा बुराई से ना हरो, परं तु भलाई से बुराई को चीत लो अध्याय तेरा हर एक व्यक्ति प्रधान अधिकारियों के आधिन रहे क्योंकि कोई अधिकार ऐसा नहीं जो परमेश्वर की ओर से ना हो और जो अधिकार है वे परमेश्वर के ठेराय हुए हैं इस से जो कोई अधिकार का विरोध करता है वो परमेश्वर की विधी का सामना करता है और सामना करने वाले दंड पाएंगे क्योंकि हाकिम अच्छे काम के नहीं परन तु बुरे काम के लिए डर का कारा है सो यदि तू हाकिम से निडर रहना चाहता है तो अच्छा काम कर और उसकी और से तेरी सराहना होगी क्योंकि वो तेरी भलाई के लिए परमेश्वर का सेवक है परन्तु यदि तू बुराई करे तो डर्म क्योंकि वो तलवार वेर्थ लिये हुए नहीं और परमेश्वर का सेवक है कि उसके क्रोध के अनुसार बुरे काम करने वाले को दंड दे इसलिए आधीन रहना ना केवल उस क्रोध से परन्तु डर से अवश्य है वरन विवेक भी यही गवाही देता है इसलिए कर भी दो क्योंकि वे परमेश्वर के सेवक हैं और सदा इसी काम में लगे रहते हैं इसलिए हर एक का हक चुकाया करो जिसे कर चाहिए उसे कर दो जिसे महसूल चाहिए उसे महसूल दो जिससे डरना चाहिए उससे डरो जिसका आधर करना चाहिए उसका आधर करो आपस के प्रेम को छोड़ और किसी बात में किसी के कर्सदार नहोँ क्योंकि जो दूसरे से प्रेम रखता है उसीने व्यवस्था पूरी की है क्योंकि ये कि व्यभिचार न करना, हत्या न करना, चोरी न करना, दालच न करना और इनको छोड़ और कोई भी आज्या हो तो सबका सारांच इस बात में पाया जाता है कि अपने पडोसी से अपने समान प्रेम रख प्रेम पडोसी की कुछ बुराई नहीं करता, इसलिए प्रेम रखना व्यवस्था को पूरा करना है और समय को पहचान कर ऐसा ही करो, इसलिए कि अब तुम्हारे लिए नीम से जाग उठने की घड़िया पहुँची है क्योंकि जिस समय हमने विश्वास किया था, उस समय के विचार से अब हमारा उध्धार निकट है राद बहुत बीत कई है और दिन निकलने पर है इसलिए हम अंधकार के कामों को तेश कर जोती के हथियार बांद ले जैसा दिन को सुहता है वैसा ही हम सीधी चाल चले ना की लीला, क्रीडा और प्यक्कडपन ना व्यभिचार और लुचपन में और ना जगड़े और डह में बरन प्रभु यिशू मसी को बहन लो और शरीट के अभिलाशों को पूरा करने का उपाय ना करो अध्याय चोहते है जो विश्वास में निर्बल है उसे अपनी संगती में ले लू परन्तु उसकी शंकाओं पर विवात करने के लिए नहीं क्योंकि एक को विश्वास है कि सब कुछ खाना उचित है परन्तु जो विश्वास में निर्बल है वो साखपाथ ही खाता है और खाने वाला ना खाने वाले को तुछ ना जाने और ना खाने वाला खाने वाले पर दोश ना लगाए क्योंकि परमेश्वर ने उसे ग्रहन किया है तू कौन है जो दूसरे के सेवक पर दोश लगाता है उसका स्थिर रहना या किर जाना उसके स्वामी ही से संबंध रखता है वरन वो स्थिर ही कर दिया जाएका क्योंकि प्रभू उसे स्थिर रख सकता है कोई तो एक दिन को दूसरे से बढ़कर जानता है और कोई सब दिन एक सा जानता है हर एक अपने ही मन में निश्य कर ले जो किसी दिन को मानता है वो प्रभू के लिए मानता है जो खाता है वो प्रभू के लिए खाता है क्योंकि वो परमेश्वर का धन्यवात करता है और जो नहीं खाता वो प्रभू के लिए नहीं खाता और परमेश्वर का धन्यवात करता है क्योंकि हम में से ना तो कोई अपने लिए जीता है और कोई अपने लिए मरता है क्योंकि यदि हम जीवित हैं तो प्रभू के लिए जीवित हैं और यदि मरते हैं तो प्रभू के लिए मरते हैं सो हम चिया करें या मरें हम प्रभू ही के हैं क्योंकि मसी इसलिए मरा और जीवि उठा कि वो मरे हुओं और जीवतों दोनों का प्रभू तू अपने भाई पर दोश क्यों लगाता है या तू फिर क्यों अपने भाई को तुछ जानता है हम सब के सब बरमेश्वर के न्याय सिंखासन के सामने खड़े होगी क्योंकि लिखा है प्रभु कहता है मेरे जीवन की सौगंध हर एक खुटना मेरे सामने टिकेगा और हर एक जीव परमेश्वर को अंगीकार करेगी सो हम में से हर एक परमेश्वर को अपना अपना लेखा देगा अतैब आगे को हम एक दूसरे पर दोश ना लगाए पर तुम यही ठाननों कि कोई अपने भाई के सामने ठेस या ठोकर खाने का कारण ना रखे मैं जानता हूँ और प्रभु इशु से मुझे निश्चे हुआ है कि कोई वस्तु अपने आप से अशुद्ध नहीं परंतु जो उसको अशुद्ध समझता है उसके लिए अशुद्ध है यदि तेरा भाई तिरे भोजन के कारण उदास होता है तो फिर तु प्रेम की रीती से नहीं चलता जिसके लिए मसीही मरा उसको तु अपने भोजन के द्वारा नाश ना कर अग तुम्हारी भलाई की निंदा ना होने पाए क्योंकि परमेश्वर का राच्चे खाना पीना नहीं परंतु धर्म और मिलाब और वो आनंद है जो पवित्रात्मा से होता है जो कोई इस रीती से मसीही की सेवा करता है वो परमेश्वर को भाता है और मनुष्यों में ग्रहन योग ये ठहरता है इसलिए हम उन बातों का प्रयत्म करें जिन से मेल मिलाब और एक तूसरे का सुधार हो भोजन के लिए परमेश्वर का काम ना विगाड़ सब कुछ शुध तो है परंतु उस मनुष्य के लिए पुरा है जिसको उसके भोजन करने से ठोकर लगती है भला तो ये है कि तू ना मांस खाए और ना दाखरस्पिय ना और कुछ ऐसा करे जिससे तेरा भाई ठोकर खाए तेरा जो विश्वास हो उसे परमेश्वर के सामने अपने ही मन में रख धन्य है वो जो उस बात में जिसे वो ठीक समझता है अपने आपको दोशी ठहराता परंतु जो संदे करके खाता है वो दंड के योग्य ठहर चुका क्योंकि वो निश्चय धार्णा से नहीं खाता और जो कुछ विश्वास से नहीं वो पाप है अध्याए पंद्रा निदान हम बलवानों को चाहिए कि निर्बलों की निर्बलताओं को सही ना कि अपने आपको प्रसंद करें हम मेंसे हर एक अपने पड़ोसी को उसकी भलाई के लिए सुधारने के निम्मत प्रसंद करें क्योंकि मसीह ने अपने आपको प्रसंद नहीं किया पर जैसा लिखा है कि तेरे निंदकों की निंदा मुझ पर आपड़ी जितनी बात पहले से लिखी गई वे हमारी ही शिक्षा के लिए लिखी गई है कि हम धीरज और पवित्र शास्त्र की शांती के द्वारा आशा रखें और धीरज और शांती का दाता परमेश्वर तुम्हें ये वर्दान दे कि मसीही यिशू के अनुसार आपस में एक मन रहो जिससे तुम एक मन और एक मूं होकर हमारे प्रभू यिशू मसी के पिता परमेश्वर की बढ़ाई करो इसलिए जैसा मसी ने भी परमेश्वर की महिमा के लिए तुम्हें ग्रहन किया है वैसे ही तुम भी एक तूसरे को ग्रहन करो मैं कहता हूँ कि जो प्रतिग्याएं बाब दादाओं को दी गई थी उन्हें द्रिड़ करने के लिए मसी ही परमेश्वर की सच्चाई का प्रमान देने के लिए खतना किये हुए लोगों का सेवक बना और अन्य जाती भी दया के कारण परमेश्वर की बढ़ाई करे जैसा लिखा है इसलिए मैं जाती जाती में तेरा धन्यवाद करूंगा और तेरे नाम के भजन गाऊंगा फिर कहा है हे जाती जाती के सब लोगों उनकी प्रजा के साथ आनंद करो और फिर फिर यशाया कहता है यशाय की एक जड़ प्रकट होगी और अन्य जातियों का हाकिम होने के लिए एक उठेगा उस पर अन्य जातियां आशा रखेंगी सो परमेश्वर जो आशा का दाता है तुम्हें विश्वास करने में सब प्रकार के आनंद और शांती से परिपून करे कि पवित्र आत्मा की सामर्थ से तुम्हारी आशा बढ़ती जाए हे मेरे भाईयों मैं आप भी तुम्हारे विशे में निश्चे जानता हूँ कि तुम भी आप ही भलाई से भरे और इश्वरिय ग्यान से भरपूर हो और एक तूसरे को चिता सकते हो तो भी मैंने कहीं कहीं याद दिलाने के लिए तुम्हें जो बहुत हियाब करके लिखा है ये उस अनुग्रह के कारण हुआ जो परमेश्वर ने मुझे दिया है कि मैं अन्य जातियों के लिए मसीही यिशु का सेवक होकर परमेश्वर के सू समाचार की सेवा याजक की नाइन करूँ जिससे अन्य जातियों का मानों चढ़ाया जाना पवित्र आत्मा से पवित्र बन कर ग्रहन किया चाए सो उन बातों के विशे जो परमेश्वर से संबंध रखती है मैं मसीही यिशु में बढ़ाई कर सकता हूँ क्योंकि उन बातों को छोड़ मुझे और किसी बात के विशे में कहने का हियाव नहीं जो मसीह ने अन्य जातियों की अधिन्ता के लिए वचन, कर्म, चिन्नों और अध्भुत कामों की सामर्थ से और पवित्र आत्मा की सामर्थ से मेरे ही द्वारा किये यहां तक की मैंने यरुशलेम से लेकर चारों और इल्लूरिकुम तक मसीह के सू समाचार का पूरा-पूरा प्रचार किया पर मेरे मन की उमंग यह है कि जहां-जहां मसीह का नाम नहीं लिया गया वहीं सू समाचार सुनाओं ऐसा ना हो कि दूसरे की नेव पर खर बनाओं परन तुझ जैसा लिखा है वैसा ही हो जिन्हें उनका सुसमाचार नहीं पहुचा वे ही देखेंगे और जिन्होंने नहीं सुना वे ही समझेंगे इसलिए मैं तुम्हारे पास आने से बार-बार रुका रहा परन्तु अब मुझे इन देशों में और जगे नहीं रही और बहुत वर्षों से मुझे तुम्हारे पास आने की लालसा है इसलिए जब इस पानिया को जाऊंगा तो तुम्हारे पास होता हुआ जाऊंगा क्योंकि मुझे आशा है कि उस यात्रा में तुमसे भेंट करूँ और जब तुम्हारी संगती से मेरा जी भर जाए तो तुम मुझे कुछ दूर आगे पहुँचाते हूँ अभी तो पवित्र लोगों की सेवा करने के लिए यरुशलेम को जाता हूँ क्योंकि मकी दुनिया और अख्या के लोगों को ये अच्छा लगा कि यरुशलेम के पवित्र लोगों के कंगालों के लिए कुछ चंदा करी अच्छा तो लगा परंतु वे उनके कर्ज़तार भी हैं क्योंकि यदि अन्य चाती उनकी आत्मिक बातों में भागी हुए तो उन्हें भी उचित है कि शारिरिक बातों में उनकी सेवा करें सो मैं ये काम पूरा करके और उनको ये चंदा सौप कर तुम्हारे पास होता हुआ इस पानिया को जाओंगा और मैं जानता हूँ कि जब मैं तुम्हारे पास आओंगा तो मसी की पूरी आशीश के साथ आओंगा और हे भाईयों मैं येशु मसी का जो हमारा प्रभू है और पवित्र आत्मा के प्रेम का स्मरन दिला कर तुम से विनिती करता हूँ कि मेरे लिए परमेश्वर से प्रार्थना करने में मेरे साथ मिलकर लॉलीन रहूँ कि मैं यहूदिया के अविश्वासियों से बचा रहूँ और मेरी वो सेबा जो यरुशलेम के लिए है पवित्र लोगों को भाई और मैं परमेश्वर के इच्छा से तुम्हारे पास आनंद के साथ आकर तुम्हारे साथ विश्राम पाओ शान्ति का परमेश्वर तुम सब के साथ रहे आमी सोलुमा अध्याए मैं तुमसे फीबे के लिए जो हमारी बहन और किंखिया की कलीसिया की सेविका है विनिति करता हूँ कि तुम जैसा कि पवित्र लोगों को चाहिए उसे प्रभू में ग्रहन करो और जिस किसी बात में उसको तुम से प्रयोजन हो उसकी साहिता करो क्योंकि वो भी बहतों की वरन मेरी भी उकारणी हुई है प्रिस्का और अक्विला को जो यिशू में मेरे सहकर्मी है नमस्कार उन्होंने मेरे प्राण के लिए अपना ही सिर्दे रखा था और केवल मैं ही नहीं वरन अन जातियों की सारी कलीसियाएं भी उनका धन्यवाद करती है और उस कलीसिया को भी नमस्कार जो उनके घर में है मेरे प्रिये इपैनित उसको जो मसीह के लिए आसिया का पहला फल है नमस्कार मरियम को जिसने तुम्हारे लिए बहुत परिश्रम किया नमस्कार अंध्रु निकुस और युनि यास को जो मेरे कुटुम्बी हैं मेरे साथ कैद हुए थे और प्रेलितों में नामी है और मुझ से पहले मसी में हुए थे नमस्कार अंपली यातुस को जो प्रभु में मेरा प्रिये है नमस्कार अर्बानुस को जो मसी में हमारा सहकर्मी है और मेरे प्रिये इस्तखुस को नमस्कार अपलेस को जो मसी में खरा निकला नमस्कार अरिस्तू बुलुस के खराने को नमस्कार मेरे कुटुंबी हेरो दियोन को नमस्का, नरकिस सुस के घराने के जो लोग प्रभु में हैं उनको नमस्का, तुरू फैना और तुरू फोसा को जो प्रभु में परिश्रम करती हैं नमस्का, प्रियाप पिर्सिस को जिसने प्रभु में बहुत परिश्रम किया नमस्का, आपस मैं पवित्र चुम्बन से नमस्कार करूँ तुमको मसी की सारी कली सियाओं की ओर से नमस्कार अभे भाईयों मैं तुमसे विनिती करता हूँ कि जो लोग उस शिक्षा के विप्रीत जो तुमने पाई है फूट पढ़ने और ठोकर खाने के कारण होते हैं उन्हें ताड़ लिया करो और उनसे दूर रहो क्योंकि ऐसे लोग हमारे प्रभु मसी की नहीं परन्तु अपने पेट की सेवा करते हैं और चिकनी चुपड़ी बातों से सीधे साधे मन के लोगों को बहका देते हैं तुम्हारे आज्या मान्य की चर्चा सब लोगों में फैल गई है इसलिए मैं तुम्हारे विशय में आनंद करता हूँ फिर भी मैं ये चाहता हूँ कि तुम भलाई के लिए बुद्धि मान परन्तु बुराई के लिए भोले बने रहो शान्ति का परमेश्वर शैतान को तुम्हारे पाउं से शीग्र कुचलवा देगा हमारे प्रभु येशु मसी का अनुक रहे तुम पर होता रहे तिमुधियूस मेरे सहकर्मी का और लुकियूस और यासोन और सोसी पत्रुस मेरे कुटुंबियों का तुमको नमस्कार मुझ पत्री के लिखने वाले तिर्दियूस का प्रभु में तुमको नमस्कार गयूस का जो मेरी और कलीसिया का पहुनाई करने वाला है उसका तुम्हे नमस्कार एरास्तुस जो नगर का भंडारी है और भाई कवार्तुस का तुमको नमस्कार अब जो तुमको मेरे सूसमाचार अर्थात यिशू मसीह के विशे के प्रचार के अनुसार स्थिर कर सकता है उस भेत के प्रकाश के अनुसार जो सनातान से छिपा रहा परन्तू, अब प्रकट होकर सनातन परमिश्वर की आग्या से भविश्य दक्ताओं की पुस्तकों के त् कि वे विश्वास से आग्या मानने वाले हो जान उसी अद्वायत बुद्धिमान परमेश्वर की यिशु मसी के द्वारा युगान योग महिमा होती रहे आमीन